प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन मध्यप्रदेश के तत्वावधान में शाखा खरगोन के संचालकों द्वारा एक दिन भूख हड़ताल पर रहकर अपनी 5 सूत्रीय मांगों को लेकर धरना प्रदर्शन किया। इसके तहत खरगोन जिले की समस्त शिक्षण संस्थाओं के संचालकों द्वारा भूख हड़ताल पर रहकर शासन प्रशासन के नाम एक ज्ञापन दिया गया। काफ़ी आक्रोशित संस्थाओं के संचालकों ने शासन के क्रियाकलाप पर रोष व्यक्त किया। इस अवसर पर प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन के अध्यक्ष लवेश राठौड़ ने बताया कि हमारे द्वारा शासन प्रशासन को कई बार आग्रह करने के बाद भी आरटीआई की राशि और अन्य बातों पर ध्यान नहीं दिया जा रहा है। अगर समय रहते हमारी मांगे नहीं मानी तो हम अगली कार्यवाही के लिए बाध्य रहेंगे, जिसके जिम्मेदार शासन प्रशासन के आला अधिकारी रहेंगे। खरगोन से जयंत गुप्ता की रिपोर्ट।
प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन ने पूरे मध्यप्रदेश में हर जगह जगह भूख हड़ताल का आयोजन किया है। हम पिछले कई दिनों से शासन से लगातार मांग कर रहे हैं कि कोविड-19 के चलते प्राइवेट स्कूल्स की हालत बहुत ख़राब हो गई है, आर्थिक स्थिति में जो है वो संकट में है और ऐसे हालातों में स्कूल को चलाना अब हमारे लिए संभव नहीं है। हम शासन से लगातार मांग कर रहे हैं कि हमें पिछले कई वर्षों की आरटी की फ़ीस प्रतिपूर्ति की जाए, लेकिन वो हमें मिल नहीं रही है। हमारे कई साथियों की 2011 से लेकर के 2019-20 तक की फ़ीस प्रतिपूर्ति नहीं हो पाई है। शासन के द्वारा ऑनलाइन शिक्षा को प्रमोट किया जा रहा है, लेकिन ग्रामीण इलाकों में नेटवर्क भी अवेलेबल नहीं है और ग्रामीण के लोग उसमें रुचि भी नहीं ले रहे हैं। ऐसी स्थिति में जो है वो ऑनलाइन शिक्षा भी हमारे लिए इतनी फ़ायदेमंद नहीं हो पा रही है। साथ ही साथ जो है प्रॉपर्टी टैक्स और अन्य टैक्स तो लगातार प्राइवेट स्कूल से लिए जा रहे हैं, उनको देखते हुए हमने शासन से मांग की है कि उसको माफ़ किया जाए। और सबसे महत्वपूर्ण बात तो ये है कि हम शासन के गाइडलाइन का पालन करते हुए स्कूल खोलने की भी मांग कर रहे हैं शासन से कि अब स्कूल को खोला जाए, हम निर्देशों का पालन करेंगे और स्कूल के संचालन को करने की अनुमति दी जाए, क्योंकि शैक्षणिक स्टाफ और गैर शैक्षणिक स्टाफ के भी परिवारों को जो है वो आज बचाने की स्थिति में आ गए हैं। बहुत संकट है, वो परिवार भी पिछले 7 से 8 महीने से बेकार हैं, उन्हें कोई कार्य नहीं है। तो हमने शासन से आज अपनी मांगों को लेकर के यहाँ पर एक दिवसीय सांकेतिक भूख हड़ताल की है और अगर शासन के द्वारा हमारी मांगें नहीं मानी जाती है तो हम फिर जो है दोबारा किसी और उग्र प्रदर्शन करने हेतु बाध्य होंगे।
क्या नाम सर आपका?
डॉक्टर लवेश राठौर, खरगोन।
के लिए आज हम लोग यहाँ पर भूख हड़ताल और धरना आंदोलन पर बैठे हैं। हमारी 5 सूत्री जो मांगे हैं वो है, पहली आरटी का जो फीस है हमारा वो 2018-19 तक, मैं तो बोलना चाहूँगा कि मैं ब्याज के सभी हमारे साथियों को दिया जाए, क्योंकि ये कोरोना काल में सभी स्कूलें आर्थिक रूप से उनका सबका ढांचा चरमरा गया है, स्थितियां बहुत खराब है और इसलिए न हमारी गत वर्ष की फीसें आ रही है न इस वर्ष की आ रही है। तो हमारा जो हक का आरटी का फीस है, जो गवर्नमेंट ने हमारा लगभग 3-3 4-4 साल से रोका हुआ है, वो हमारा हक का पैसा है, वो हमको मई ब्याज के मिलना चाहिए।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।